तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग, उम्मीद करते हैं कि जहाँ भी होंगे अच्छे से होंगे। तो चलिए हम आज इस video में आपको बताने जा रहे हैं कि अगर आप भी india से Saudi Arab जाना चाहते हैं तो फ़्लाइट के बारे में अगर आप कंफ्यूज हैं कि फ़्लाइट बंद हो जाएगा, इसके बारे में कोई भी ऐसा अपडेट नहीं आ रहा कि फ़्लाइट जो है एक तारीख या दस तारीख या पंद्रह तारीख को फ़्लाइट बंद हो जाएगा। लेकिन Saudi Arab में कोरोना केस जो है दिन पे दिन बढ़ते ही जा रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये भी आ, कोरोना केस है जो कि Saudi Arab में फिर से जो है बढ़ गया है। लेकिन अभी जो है आ, ये आज से मतलब कि दस दिन के लिए स्कूल भी बंद होने जा रहा है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि Saudi Arab में हाउस ड्राइवर और भी कंपनी के जो बहुत ऐसे लोग हैं जो ड्राइवरी करते हैं और वहाँ पे छोड़ने जाते हैं बच्चे लोग को स्कूल में। लेकिन आप लोगों के लिए थोड़ा आराम हो चुका है, पहले जैसा ही सिस्टम हो गया है। फिर से जो है स्कूल को बंद कर दिया गया दस दिन के लिए। लेकिन कोरोना केस जो है बढ़ते ही जा रहा है, इसके वजह से जो है फिर से स्कूल सब बंद किया गया है दस दिन के लिए। आप देखिए दस दिन के बाद हो सकता है कोरोना केस कम हो जाए। और यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ इंटरनेशनल फ़्लाइट, और यहाँ पे बहुत लोग सवाल कर रहे थे वीज़ा क्या चालू है या फिर बंद है। देखिए अगर आपका ई सी आर पासपोर्ट है, इमिग्रेशन के लिए दिए हुए हैं, तो इमिग्रेशन ऑफिस अभी भी इंडिया में चालू है, लेकिन कहीं कहीं लॉकडाउन है, कहीं कहीं नहीं भी है। लेकिन ये सब काम जो है वीज़ा का चालू है। देखिए बहुत ऐसे लोग हैं जो सऊदी लोग इंडिया आना चाहते हैं उसको इलाज कराने, बहुत ऐसे चीज़ है जो आते हैं इंडिया भी, लेकिन वो लोग के लिए भी वीज़ा चालू है। वो लोग इंडियन एम्बेसी के पास जाते हैं और वीज़ा जो है इशू करते हैं तीस दिन या पैंतीस दिन, उतने दिन का वीज़ा लेके वो इंडिया आते हैं। जैसे कि आपको भी दुबई जाना है तो दुबई का भी वीज़ा चालू है, Saudi Arab जाना है Saudi Arab का वीज़ा चालू, इमिग्रेशन ऑफिस चालू है, मेडिकल करवा के आप नया वीज़ा लेके इंडिया टू Saudi Arabia जा सकते हैं। अभी का स्थिति में ये है कि कोरोना केस बढ़ रहा है। केस बढ़ने का कारण ये है कि अभी आपको पैसा थोड़ा जो है ज़्यादा लग रहा है। ये बात आप लोगों को भी पता होगा क्योंकि एयर बस फ्लाइट अभी शुरू हो चुका है, लेकिन फिर भी जो है ट्रैवल एजेंट वाले जो है पैसा ज़्यादा ले ही रहा है। क्योंकि अभी बात करें तो नया वीज़ा का अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार ले ही रहे हैं। क्वारंटाइन पैकेज है इसमें, क्योंकि इंडिया में जो लोग भी वैक्सीन लगाए हैं उन लोगों को वहाँ पे क्वारंटीन में रहना है पाँच दिन डायरेक्ट फ़्लाइट का। तो ये हो सकता है कि फ़्लाइट बंद ना हो। मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि अगर कोरोना केस बढ़ने लग जाए तो हो सकता है कि फ़्लाइट बंद भी नहीं होगा, क्योंकि आप लोगों को पता ही था कि इतना Saudi Arab में केस आया था जब, तो उस टाइम में तो फ़्लाइट बंद हुआ ही नहीं। यही था कि इंडिया से लोग दुबई जा रहे थे, दुबई में चौदह दिन रुकने के बाद Saudi Arab जा रहे थे। अभी ये हो गया है कि फ़्लाइट जो है डायरेक्ट खुल गया है, तो वही लोग जिनके पास ज़्यादा पैसा है वही लोग डायरेक्ट फ़्लाइट में जा रहे हैं। लेकिन फिर भी उनको जो है Saudi Arab में पाँच दिन का क्वारंटीन होता ही है। तो अगर आप इंडिया में वैक्सीन लगाए हैं तो आपको पाँच दिन का क्वारंटीन Saudi Arab में होगा, अगर आप डायरेक्ट फ़्लाइट से भी जाते हैं तो। या फिर अगर आप दुबई जाते हैं तो आपको चौदह दिन चौदह दिन आप लोग को पता है कि क्वारंटीन पैकेज लेना होता है, लेकिन चौदह दिन नियम नहीं है। लेकिन आप दुबई, दुबई से Saudi Arab, अभी तो आदमी लोग को वही फ़्लाइट मिल रहा है, दुबई में वेटिंग करो, दुबई से आप Saudi Arab जाओ। तो ये है। अगर आप बहुत ऐसे लोग हैं जो भाई इंडिया में आ चुके हैं Saudi Arab से, तो उन लोगों के लिए यही अभी जो है न्यूज़ चल रहा है कि अगर आपने Saudi Arab में दोनों वैक्सीन कंप्लीट कर चुके हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ Saudi Arab जाएंगे तो आपको डायरेक्ट घर पे जाना है, क्वारंटीन नहीं होएगा। अगर आपने एक वैक्सीन लगाए हैं तो आपको तीन दिन का क्वारंटीन होएगा। हो सकता है आने वाला टाइम में, अभी मैं आपको कुछ जो न्यूज़ आ रहा है वही बता रहा हूँ, कल होके या फिर आधा एक घंटा में कुछ और भी अपडेट आ जाए कि फ़्लाइट या फिर नियम कानून कुछ चेंज हो रहा है तो मैं आपको ज़रूर अपडेट कर दूंगा। लेकिन अभी जो है यही अपडेट आ रहा है। अगर आपको इंडिया से Saudi Arab जाना है बिल्कुल आप जा सकते हैं, और जो लोग को Saudi Arab से आना है वो भी आ सकते हैं। सिर्फ उसको जो है एयर सुविधा पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करना होगा और फ्लाइट का टिकट ट्रेवल एजेंट वाले वहाँ पे जो है दे देते हैं। Saudi Arab जाने के लिए आप लोगों को पता ही है कि मुकीम पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन बहत्तर घंटा पहले करना होता है। पीसीआर टेस्ट आप करवा लीजिए, उसके बाद आप इंडिया से Saudi Arab आराम से जा सकते हैं। तो अभी Saudi Arab में बहुत ही कानून जो है टाइट हो चुका है। आप लोगों को पता ही है कि Saudi Arab में मास्क हर एक आदमी को पहनना लाजिम कर दिया गया, शुरू कर दिया गया, हर एक आदमी को मास्क पहनना ज़रूरी है। तो अगर आप मास्क नहीं पहनते हैं तो एक हज़ार रियाल, अगर आप मास्क पहनते भी हैं और नाक के नीचे पहनते हैं तो भी एक हज़ार रियाल का फ़ाइन लगाया जाएगा। अगर आप ये दोबारा गलती करते हैं तो आप लोगों को मैंने पिछला न्यूज़ बताया ही था, एक लाख रियाल भी लग सकता है जुर्माना। तो ये सब थोड़ा जो है, अगर आप जाते हैं Saudi Arab या फिर आप Saudi Arab में हैं तो ये सब बात को थोड़ा ध्यान में रखिएगा। मास्क हर एक जगह पहनना ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पे दूसरे देश में जाएंगे नया दूसरा कानून रहेगा। मान लेते हैं कि वहाँ पे आप मास्क विक्स जो भी है आप फॉलो करिएगा इस नियम को। अब यहाँ पे बहुत लोगों का ये सवाल आ रहा था कि Saudi Arab हमें जाना है, लेकिन अभी जो है ट्रैवल एजेंट वाले इतना पैसा ले रहे हैं कि हमें जाने का मन ही नहीं कर रहा है। तो चलिए कोई बात नहीं, अभी देखिए कोरोना केस हो सकता है कि कम हो जाए, लेकिन अगर आपका और भी मन में सवाल है कि नहीं भाई अभी Saudi Arab जाना अच्छा बात नहीं है, हो सकता है कि हम आज टिकट बुकिंग करें कल फिर फ़्लाइट बंद हो जाए, तो इसको कोई बोल नहीं सकता है। देखिए ये भी एक रिस्क होता है, कल हो के फ़्लाइट बंद हो जाए तो बहुत ऐसे ट्रैवल एजेंट वाले हैं जो पैसा भी नहीं देते रहते हैं, बोलते हैं कि फ़्लाइट बंद हो गया तो क्या करें, लेकिन आधा पैसा तो दे देना चाहिए। बहुत ऐसे लोग हैं जिनका अभी भी पैसा अटका हुआ है, वो फ़्लाइट जब भी बंद हुआ था उस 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 समय का बता रहा हूँ, एक साल डेढ़ साल पहले का बात। अभी बहुत लोगों का सवाल आ रहा था कि भाई इंडिया से Saudi Arab जाना है लेकिन हमारे काम में वीज़ा एक्सपायर हो चुका है, कुछ गवर्नमेंट की तरफ से अपडेट आया है या नहीं। तो देखिए सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से जो न्यूज़ आया था कि जिन लोग जिन जो कंट्री के ऊपर बैन लगाया गया है उस कंट्री के लोग अगर Saudi Arab आना चाहते हैं तो आ सकते हैं, उसका इकामा और वीज़ा बढ़ा दिया जा रहा है। कब तक? तो ये इकतीस दिसंबर तक बढ़ा दिया गया था। अब एक जनवरी आ गया है, अब अगर आपको इकतीस दिसंबर तक बढ़ गया है आप लोग चेक कर लीजिए, अगर बढ़ गया है तो आप आ सकते हैं, नहीं बढ़ा है तो आप थोड़ा दिन वेटिंग करिए। हो सकता है कि आने वाला टाइम में दो दिन, चार दिन या पाँच दिन के अंदर कुछ और भी सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से अपडेट आ जाए कि हम फिर से जो है जिन लोगों का वीज़ा इकामा एक्सपायर हो रहा है उन लोगों का जो है हम बढ़ा रहे हैं। तो बढ़ जाएगा तो आप जो है फ़्लाइट का टिकट लेके सिर्फ जा सकते हैं इंडिया से Saudi Arab. तो दोस्तों ये था कुछ आप लोगों का कमेंट आ रहा था, मैं सोचा कि इस वीडियो में पूरा रिप्लाई दे देना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में जानकारी के साथ।